आज आपको दिखाती हूँ कि किस तरह से मेरे गार्डन में देसी गुलाबों की खुशबू तैर रही है और ये खुशबू ना हम सबको खुश कर रही है, बल्कि तमाम तरह के पॉलिनेटर्स को, पक्षियों को भी अपनी तरफ आकर्षित करती है। नमस्कार, Gardening Aesthetics के लिए मैं Anita Dinesh आपका स्वागत करती हूँ। ये जो देसी गुलाब होते हैं, ये जब खिलते हैं तो इनकी सौम्य भीनी मंद खुशबू पूरे वातावरण को एक अलग तरह की उमंग और सौंदर्य से भर देती है। और आपको साथ साथ दिखाती जाऊंगी कि किस तरह से एक एक पेड़ में इतने ज़्यादा फूल खिल रहे हैं और अपनी खूबसूरती से हम सबका दिल खुश कर रहे हैं। इनकी जो भीनी खुशबू होती है उसका एहसास अलग ही होता है। देसी गुलाब अगर अच्छी तादाद में खिलें तो ये जब खिलते हैं तब तो आपका दिल खुश करते ही हैं, और इसके साथ ही साथ जब आप इनको ले करके गुलकंद, गुलाब जल जैसी चीज़ें खुद ही तैयार कर सकते हैं।
तमाम देसी गुलाब के जो आप प्लांट्स देख रहे हैं क्यारियों में लगे हुए, इनमें से कुछ तो काफ़ी पुराने हैं और कुछ इन्हीं प्लांट्स की cuttings से तैयार किए गए प्लांट हैं। पिछले साल बारिश के दिनों में मैंने इनकी कुछ cuttings तैयार कराई थी। करना कुछ नहीं होता है आपको, जो इनकी थोड़ी मोटी यानी कि आधे से एक इंच तक की मोटाई वाली जो स्टेम्स होती हैं उनको लेकर के अगर आप cuttings बनाएंगे तो वो हेल्दी बनेंगी और आसानी से ग्रो होंगी। आपको किसी भी तरह के रूट हार्मोन या कोई भी केमिकल यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है, पर इनको पेंसिल के साइज़ का काटिए, एक्स्ट्रा लीव्स को हटा दीजिए और इनको बालू में या फिर मिट्टी में लगा दीजिए। मैंने तो यहाँ पर क्योंकि ज़मीन में लगाई थी और मिट्टी बहुत ही अच्छी और बहुत ही ज़्यादा उपजाऊ है, तो मैंने इनको सीधे ऐसे बिना कुछ लगाए लगा दिया था। करीबन सौ के करीब मैंने cuttings लगवाई थी, जिनमें से अस्सी पचासी के करीब काफ़ी अच्छे से ग्रो हो गई थी और उन्हीं को इस बड़े से एरिया में अलग-अलग ट्रांसप्लांट कर दिया गया। और जिसमें आज आप देख रहे होंगे सर्दियों में बुरी तरह से देसी गुलाब के लाल फूल खिले हुए हैं। देसी गुलाब की खासियत ये होती है कि एक तो इसका जो फूल होता है उसकी खुशबू इतनी भीनी भीनी होती है, दूसरा आपको तो पता ही होगा कि पूजा वगैरह में इसी गुलाब को चढ़ाया जाता है। बस इसकी लाइफ जो होती है वो कम होती है, दो तीन दिनों में ये गुलाब की पंखुड़ियाँ झड़ करके बिखर जाती हैं, जबकि अंग्रेजी गुलाब काफ़ी दिनों तक लगा रहता है। पर इस गुलाब की जो उपयोगिता है वो अंग्रेजी गुलाबों से कहीं बहुत ज़्यादा है। गुलाब जल यानी कि रोज़ वाटर इसी से बनाया जाता है। हम अपने तमाम कॉस्मेटिक्स में और भी कई चीज़ों के लिए रोज़ वाटर को, फूडिंग में तरह-तरह के आइटम्स बनाने में रोज़ वाटर को यूज़ करते हैं। और इसके साथ ही साथ गुलकंद बनता है जो कि बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। इसके अलावा rose petals को बहुत सारे लोग अपनी चाय यानी कि टी में भी डालते हैं और इन rose petals के नाना प्रकार के कॉस्मेटिक उपयोग भी होते हैं। तो ये एक बहुउपयोगी प्लांट है। और सबसे बड़ी जो बात है वो ये है कि जहाँ पे भी आप लगाएंगे वो सारा वातावरण इनकी भीनी भीनी खुशबू से भर उठता है। और आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जहाँ से मैं रिकॉर्डिंग कर रही हूँ वहाँ के वातावरण में हल्की सी बयार के संग इनकी जो खुशबू है वो तैर रही है और पूरे वातावरण को एकदम मंत्रमुग्ध कर देने वाला बना रही है।
पहले मैं आपको ये दिखाती हूँ कि किस तरह से मैंने इनकी कटिंग तैयार कराई थी, इनको लगवाया था। कटिंग ग्रो होने के बाद फिर किस तरह से उनको वहाँ से हटा करके और ज़मीन में लगाते हैं और इस सारी प्रक्रिया को आप इस वीडियो में देख सकते हैं। ये आप देख रहे होंगे, ये गुलाबों की, देसी गुलाबों की cuttings हैं जो कि मैंने पिछले साल बारिश में इनको लगवाया था। और अब आप ये देखिए, इनको इस तरह से हटा करके मैंने इन क्यारियों में लगवा दिया था। अब क्यारियों में ये ग्रो कर गए, क्योंकि देसी गुलाब जो बढ़ता है वो बहुत तेज़ बढ़ता है। दूसरी बात, इसमें उस तरह की प्रॉब्लम्स नहीं होती हैं जो कि अंग्रेजी गुलाबों में होती हैं, ग्राफ्टेड गुलाबों में होती हैं। ये पूरा ही प्लांट में कभी भी आपको बहुत ज़्यादा नीचे से निकलने वाली शाखाओं को नहीं हटाना होता है। हर जो शाखा होती है वो फूलों और कलियों से लदी हुई होती है। इनमें बहुतायत में कलियां आती हैं। आप देखिए ये कितनी ज़्यादा कलियां आ रही हैं। सबसे पहले तो बहुत ज़्यादा ऑर्गेनिक कंपोस्ट वाली सॉयल को यूज़ करना चाहिए गुलाब में, क्योंकि मेरे यहाँ ये ज़मीन में लगे हैं तो ड्रेनेज वगैरह की प्रॉब्लम तो नहीं है, मगर अगर आप इनको पॉट में लगाना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि ये कई सालों तक खिलते रहें, क्योंकि देसी गुलाब का प्लांट बहुत सालों तक फूल देता रहता है, तो आप इनको 16 इंच से ज़्यादा बड़े पॉट में लगाएं। उससे छोटे पॉट में अगर आप लगाएंगे तो थोड़े दिन बाद प्लांट रूट बाउंड होगा और आपको उसको ट्रांसफ़र करना पड़ेगा। उस झंझट से बचने के लिए आप थोड़े बड़े पॉट में लगाएं। ऊपर की मंजिलों में रहते हैं तो आप प्लास्टिक के बड़े पॉट यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो आप टेराकोटा के पॉट्स को, सीमेंट के पॉट्स को भी यूज़ कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा शाखाएं, बहुत ज़्यादा बड्स लेने के लिए आपको ये करना होगा कि इनकी जो मिट्टी है उसको इतनी रिच बनाना होगा इस तरह से, इसका जो टेक्सचर हो मिट्टी का वो ऐसा हो, यानी कि इसमें आप लगभग लगभग अच्छी गार्डन सॉयल 50% के करीब रखिएगा और 40% के करीब आप इसमें ऑर्गेनिक मैटर डालिएगा, 10% आप इसमें कोर्स सैंड डालिएगा। अच्छी सी आपकी गुलाब के लिए मिट्टी तैयार हो जाएगी। और यहाँ पर जब गुलाब हम लगाते हैं तो हम उसमें ऑर्गेनिक मैन्योर ही यूज़ करते हैं, केमिकल्स ऑलमोस्ट ना के बराबर यूज़ करते हैं, क्योंकि देसी गुलाब को एक अच्छी गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट उसमें इतनी पैदावार देती है कि आपको ज़रूरत नहीं पड़ती है किसी भी तरह के केमिकल एनपीके या केमिकल डीएपी डालने की। तो आप बहुत ज़्यादा रिच ऑर्गेनिक मैटर में रिच मिट्टी बनाइए। देसी गुलाब पूरे साल ही खिलता है और जब मिट्टी में लगे हुए गुलाब हैं तो पानी आप दो हफ्ते में एक बार खूब अच्छे से भर दीजिए, उसके बाद दो सप्ताह तक कोई ज़रूरत नहीं। गर्मियों में आपको ये काम चार, तीन चार दिन के बाद करना पड़ेगा, अदरवाइज़ सर्दियों में तो आप सात दिन, आठ दिन, दस दिन तक भी पानी ना डालें तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि ऊपर से इतनी ओस गिरती है और नीचे से पानी रहता है बेड में। बस क्योंकि सर्दियों में फ्रॉस्ट के दौरान प्लांट्स के ख़राब होने का डर होता है और ग्राउंड अगर गीला होता है, मिट्टी में नमी होती है, तो फ्रॉस्ट से प्लांट मरते नहीं हैं, ख़राब नहीं होते हैं।
तो इसलिए आपको वाटरिंग को देखना है और अगर आपने पॉट में लगाया हुआ है तो गर्मियों में आपको इसमें डेली वाटरिंग करनी पड़ेगी और अगर सर्दी का मौसम है तो फिर आपको इसमें हफ्ते में एक बार थोरो वाटरिंग करके छोड़ देना होगा। फिर जब मिट्टी ऊपर की दो ढाई इंच की सूख जाएगी तो फिर से पानी डालना होगा। देसी गुलाब में यूँ तो बहुत ज़्यादा पैदावार होती है, खूब फूल खिलते हैं, खूब कलियाँ आती हैं, पर अगर आपके प्लांट में ऐसा ना हो, खास करके पॉटेड प्लांट्स में कई बार ऐसा होता है कि एक दायरे में बंधे रहने के कारण जब न्यूट्रिशन मिट्टी में से डिप्लीट हो जाता है तो प्लांट में कलियाँ आना और फूल ना आने की समस्या होने लगती है। ऐसे में आपको क्या करना है, हमारे यहाँ तो सिर्फ और सिर्फ मस्टर्ड केक को इस तरह से पानी में घोल देते हैं, इस पानी को तीन चार दिनों के लिए रख देते हैं और फिर उसके बाद फर्दर इसको डाइल्यूट करके और उस पानी को पूरी तरह से क्यारियों में डाल देना होता है, या आप किसी मग से या स्प्रेयर से डाल सकते हैं। पर आपको ये ध्यान रखना है कि आपको गुलाब में, चाहे कोई भी गुलाब होगा और देसी गुलाब में भी पैदावार अच्छी हो, फूल की क्वालिटी अच्छी हो, इसके लिए आपको इसमें हर महीने एक चम्मच बॉल मिल पाउडर और एक चम्मच माइक्रो न्यूट्रिएंट पाउडर ज़रूर डालना चाहिए। उससे फूल थोड़े टिकाऊ होंगे, उनके कलर्स भी खूबसूरत होंगे और काफ़ी बड़ी तादाद में आप देख सकते हैं इस तरह से खूब सारी बर्ड्स आएंगी और खूब जमकर काफ़ी बड़ी तादाद में कलियां आएंगी इस तरह से और आपके यहाँ काफ़ी सारे गुलाब खिलेंगे। देसी गुलाब यूँ तो बहुत ज़्यादा इन्फेस्टेशन प्रोन नहीं होते हैं और ख़ास करके अगर आप इनकी मिट्टी में माइक्रो न्यूट्रिएंट और बोन मिल डालते रहेंगे तो इनमें किसी भी तरह का इन्फेस्टेशन ना के बराबर होता है। और इसके साथ ही साथ इनमें अंग्रेज़ी गुलाबों की तरह डाईबैक का प्रॉब्लम, पत्तियां पीली होकर गिरना, इस तरह की समस्याएं भी लगभग ना के बराबर होती हैं। ये इनमें बहुत ज़्यादा स्पाइडर माइट्स, एफिड्स वगैरह का अटैक भी नहीं होता है और ना ही इनमें ज़्यादा मिलीबग्स लगते हैं, क्योंकि बेसिकली ये गुलाबों की जंगली वैरायटी है और ये माना जाता है कि हिमालय में कहीं पर इनका ओरिजिन हुआ रहा होगा और वहीं से ये वैरायटी पूरे देश भर में, पूरी दुनिया भर में फैली है। इसलिए क्योंकि ये बहुत ज़्यादा नेचुरल वैरायटी है। गुलाब जल बनाने के लिए आप इसको लगातार इसके जो पेटल्स हैं उनको कलेक्ट कर सकते हैं और इसी तरह से गुलकंद भी बना सकते हैं। किसी और वीडियो में मैं आपको जब मैं बनाऊंगी तो मैं आपको गुलाब जल घर पे तैयार करने की और गुलकंद घर पे तैयार करने का मेथड बताऊंगी। बहुत ही साफ़ सुथरे ढंग से, बहुत ही हाइजीनिक आप गुलाब और गुलकंद अपने आप ही बना सकते हैं। अगर आपके पास जगह है बहुत बड़ी तो आप दो तीन प्लांट ला करके भी उनसे कम से कम बीसियों प्लांट बना के उस जगह को सिर्फ देसी गुलाब से फिल कर सकते हैं, ताकि आपको ज़्यादा केयर ना करनी पड़े, ज़्यादा मेहनत ना करनी पड़े। और सीज़न में एक बार अगर आपने वर्मी कंपोस्ट या गोबर की खाद डाल दी, उतने में ही ये गुलाब एकदम भर भर के खिलने लगेंगे। बहुत सारे लोगों को मैं देखती हूँ, उनके पास खासकर छोटे शहरों में उनके घर बड़े होते हैं, उनके पास काफ़ी सारी लैंड खाली पड़ी होती है। ऐसे में आप इनमें गुलाबों की कटिंग को लगा करके और अपने गुलाब के नए प्लांट्स, देसी गुलाब के नए प्लांट्स लगा सकते हैं। गार्डन है वो भी खूबसूरत बन जाएगा और साथ ही साथ आपकी जो स्पेस है उसका एक अच्छा उपयोग हो जाएगा।
अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो आप मेरे वीडियो को लाइक करना, उसको शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिएगा। लाइक करने से हमारे वीडियोस की रीच बढ़ती है, वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचते हैं। Thank you very much.